सब्सक्राइब कीजिए Lakhaipurtv चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए नई अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, वेलकम। मैं हूं आपका होस्ट lakhipuri और आज जिस दवा के बारे में बताने वाला हूं उसका नाम है parpatadhrishta. जी हाँ दोस्तों, parpatadhrishta क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो लिवर-स्प्लीन की बीमारी, जौंडिस, कामला, हेपेटाइटिस, सूजन और मलेरिया में बेहद असरदार है। तो आइए जानते हैं parpatadhrishta का कम्पोजीशन, इसके फ़ायदे और इस्तेमाल के बारे में पूरी डिटेल। parpatadhrishta का कम्पोजीशन, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, परपटा नाम की बूटी ही इसका मुख्य घटक होती है। परपटा को ही pitpapda के नाम से भी जाना जाता है। इसके कम्पोजीशन की बात करें तो इसे बनाने के लिए पाँच किलो pitpapda लेकर चालीस लीटर पानी में क्वाथ बनाएं और जब दस लीटर पानी बच जाए तो ठंडा होने पर छान कर पुराना गुड़ दस किलो और धाय के फूल आधा किलो मिक्स करें। उसके बाद गिलोय, सौंठ, मिर्च, पीपल, नागरमोथा, दारू हल्दी, छोटी कटेरी, धमासा, चव्य, चित्रकमूल और वायविडंग प्रत्येक पचास पचास ग्राम का जौकुट चूर्ण मिक्स कर रिष्ट वाले चिकने बर्तन में संधान के लिए रख दें एक महीने के लिए। एक महीना के बाद इसे अच्छी तरह से फिल्टर कर बोतल में भरकर रख लिया जाता है। इसे आयुर्वेदिक प्रोसेस आसव अरिष्ट निर्माण विधि से ही बनाया जाता है, जो कि औषध निर्माण में एक्सपीरियंस वैद्य ही बना सकता है। यह बना बनाया मार्केट में शायद ही मिलता हो। Parpatadhrishta के फ़ायदे, यह लिवर-स्प्लीन की हर तरह की बीमारी में बेहद इफेक्टिव है। लीवर बढ़ा हो, स्प्लीन बढ़ा हो, जौंडिस हो या फिर हेपेटाइटिस भी हो तो इससे फ़ायदा होता है। पर इसके साथ में और भी दवाएं लेनी चाहिए। पेट की बीमारी, गोला बनना, सूजन, मलेरिया, भूख की कमी और दिल की कमज़ोरी में भी इससे फ़ायदा होता है। यह पाचन तंत्र को ठीक कर भूख को बढ़ाता है। ये आप जानते हैं parpatadhrishta की मात्रा और सेवन विधि। पंद्रह से तीस एम एल तक सुबह शाम खाना खाने के बाद बराबर मात्रा में पानी मिक्स कर लेना चाहिए। यह ऑलमोस्ट सेफ दवा है, किसी तरह कोई साइड इफेक्ट या नुकसान नहीं होता है। इससे आप लॉन्ग टाइम तक भी यूज़ कर सकते हैं। बस शुगर वाले रोगी को यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें जो है गुड़ की मात्रा होती है।
Lakhaipurtv असली आयुर्वेद।
इसी तरह की दूसरी आयुर्वेदिक यूनानी दवाओं की अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी बटन को ज़रूर दबाइए, तभी आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलेगी। आज की दी गई जानकारी को पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है। कोई सवाल या कोई सुझाव हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। जय हिंद, जय आयुर्वेद।